Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे Question नंबर 40। तो ध्यान दीजिएगा, a well with 10 metre inside diameter is dug 8.4 metre deep. तो एक वेल है, यहाँ पर देखिए मैंने बनाया है व्हाइट कलर का जो दिख रहा होगा आपको। तो इसका जो डायमीटर है वो 10 मीटर है एंड इसकी हाइट है 8.4 मीटर। ठीक है, मैंने यहाँ पर डिनोट कर दिया है। Earth taken out of it, अब इसमें से अर्थ बाहर निकाला जा रहा है, is spread all around it, और निकाल करके इसके चारों तरफ फैला दिया गया। ठीक है, टू ए विड्थ ऑफ, कितना विड्थ का फैलाया गया, 7.4, 7.5 metre to form an embankment. तो 7.5 मीटर का, ये 7.5 मीटर का, uh, चौड़ाई के साथ इसके चारों तरफ जो है एक embankment बना दिया गया। तो embankment क्या होता है, एक मतलब कि चबूतरा कहते हैं इसको, जैसे चबूतरा बना दिया गया चारों तरफ से। तो find the height of the embankment, तो इस embankment की हाइट क्या होगी, मीन्स ये जो हाइट है इसको, अ, हम लोग एच से करें या एक्स से कर लेते हैं, एक्स कर लेते हैं, एक्स में मान लेते हैं। ठीक है, तो ये मान लीजिए कि हाइट है ये एक्स, यही फाइंड करना आपको चबूतरे की हाइट, कितना मतलब हाइट तक ये मिट्टी जो है लग सकती है, यहाँ कितना ऊंचा हो सकता है। तो यहाँ पर क्या कैसे निकालेंगे, देखिए यहाँ पर जो है हम ये Cylinder का वॉल्यूम निकाल सकते हैं। ठीक है, और हम ये जानते हैं कि Cylinder के अंदर मतलब कि जो, अ, वेल है, सिलिंड्रिकल एक्चुअली, तो सिलिंड्रिकल वेल के अंदर जितना भी अर्थ बाहर निकलेगा उतना ही होगा जितना इस, अ, चबूतरे के बाहर लगा हुआ है। मतलब जो वॉल्यूम ऑफ द embankment होगा, और ये जो embankment है वो क्या है, हालो Cylinder है। तो हालो Cylinder या फिर वॉल्यूम ऑफ, अ, embankment जितना भी होगा वो उतना ही होगा जितना इस वेल का वॉल्यूम है। मतलब वेल में से ही तो मिट्टी निकाल करके चारों तरफ फैलाई जा रही है। तो बस इसी कॉन्सेप्ट को यूज करके जो है हम एक्स फाइंड कर लेंगे। चलिए हम यहाँ पे सॉल्व करते हैं और आपको दिखाते हैं कि कैसे फाइंड करेंगे। तो पहले मान लेंगे इसकी हाइट, तो let, let the, let the height of the embankment, let the height of the embankment be x, x metre. Okay, हम मीटर से मीटर मान लेंगे क्योंकि सारा के सब, सब कुछ जो है मीटर में दिया हुआ है, इसलिए एक्स मीटर। अब यहाँ पर हम लिखेंगे वी नो दैट, हम ये जानते हैं, we know that volume of the embankment, volume of the embankment, ये जो embankment है वो क्या है, हालो Cylinder एक्चुअली। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं ये भी हालो Cylinder, इसका जो वॉल्यूम होगा वो इक्वल होगा volume of the well, volume of the well, ठीक है। तो अब यहाँ पर हम निकालते हैं अलग अलग। देखिए यहाँ पर जो embankment का जो वॉल्यूम है वो निकलेगा किस तरीके से, इसका एक इंटरनल रेडियस होता है और एक होता है एक्सटर्नल रेडियस। तो देखिए यहाँ से लेकर के यहाँ तक जो होगा वो स्मॉल are होगा, ये वाला यहाँ से यहाँ तक, और जो यहाँ से लेकर के और यहाँ तक होगा वो होगा कैपिटल आर, ठीक है। तो पहले कैपिटल आर और स्मॉल are यहाँ पर निकाल लेते हैं। तो स्मॉल are क्या होगा, देखिए डायमीटर जितना भी होगा वेल का उतना ही उसका आधा जो होगा वो क्या होगा, रेडियस होगा। स्मॉल are होगा embankment का, मीन्स are ही निकालेंगे तो ये निकालेंगे टेन अपान टू कर देंगे, टू हंड्रेड टू, और यहाँ पे हो जाएगा फाइव मीटर। तो फाइव मीटर का रेडियस हो गया इंटरनल रेडियस, और एक्सटीरियर वाला जो एक्सटर्नल रेडियस होगा वो होगा कैपिटल आर। कैपिटल आर निकालने के लिए क्या करेंगे, स्मॉल are में ऐड कर देंगे, इंटरनल रेडियस में ऐड कर देंगे कितना, seven point five metre. Seven point five metre क्या है ये, यही विड्थ है इसका embankment का, तो उसको ऐड कर देंगे तो ये पूरा मिल जाएगा कैपिटल आर कितना है, मीन्स मिल जाएगा five plus seven point five, means मिल जाएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव। तो मिल गया हमें कैपिटल आर बराबर twelve point five metre and small R बराबर फाइव मीटर। ओके, अब यहाँ पर हाइट जो है हमें एक्स जो फाइंड करना है, तो वॉल्यूम ऑफ the embankment का फॉर्मूला जो होता है वो वही होता है जो हालो Cylinder का होता है। तो यहाँ पर हो जाएगा pi capital R square minus small R square into H, ठीक है। एच मीन्स यहाँ पर एक्स है, is equal to volume of the well, well का वॉल्यूम जो है वही लगाएंगे पाई आर स्क्वायर एच, पाई, और ये आपका पाई आर स्क्वायर एच। यहाँ मैंने आर को अलग तरीके से लिखा है, मतलब ये आर डिनोट कर रहा है क्या, इस वेल का रेडियस, और वो वही होगा जो स्मॉल are होगा, ठीक है, स्मॉल are की रेडियस वही होगी, ठीक है। ये फाइव मतलब फाइव मीटर है आपका रेडियस ऑफ द वेल या फिर radius of internal radius of the embankment, दोनों सेम है। अब यहाँ ध्यान दीजिए दोनों तरफ जो पाई पाई है तो आप आराम से यहाँ पे कैंसिल आउट कर सकते हैं ताकि सिंपल हो जाए यहीं पर कैलकुलेशन। और ये R square, capital R square मतलब कि हो गया ट्वेल्व पॉइंट फाइव का होल स्क्वायर, तो यहाँ लिख देंगे ट्वेल्व पॉइंट फाइव का whole square minus R square, small R square में फाइव का स्क्वायर, ठीक है, इंटू एच। अब इतना में मल्टीप्लाई करेंगे एच, एच मीन्स क्या है, एक्स है, यहाँ पर हमने माना था एक्स है ना, X metre equal to R square, R square मतलब स्मॉल आर स्क्वायर फाइव का square into H, H means height of the well, ठीक है, हाइट ऑफ द वेल कितना है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक है, मीन्स, uh, यहाँ इतना है एट पॉइंट फोर मीटर, एट पॉइंट फोर। अब यहाँ पर एक्स की वैल्यू निकाल सकते हैं, तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर करेंगे क्या, यहाँ पर आप निकाल लोगे, ये फॉर्मूला लगा लोगे कि capital R square minus small R square equal क्या होता है, capital R plus small R into capital R minus small R, मतलब A plus B into A minus B. इस फॉर्मूले से आप ब्रेक करेंगे तो आसानी से हो जाएगा। तो हमें करना पड़ेगा इसको ट्वेल्व पॉइंट फाइव माइनस फाइव, तो जब माइनस फाइव करेंगे तो मिलेगा हमें सेवन पॉइंट फाइव मल्टीप्लाइड बाई इन दोनों को ऐड कर देंगे फिर तो twelve point five plus five means मिल जाएगा seventeen point five, seventeen point five into x is equal to यहाँ पे हो जाएगा twenty five multiplied by eight point four. अब यहाँ पर x की वैल्यू हम निकाल सकते हैं, तो x बराबर हो जाएगा क्या, इन दोनों को ट्रांसपोज कर देंगे तो मिल जाएगा twenty five into eight point four whole upon seven point five multiplied by seventeen point five. अब यहाँ पर देखिए डेसिमल डेसिमल यहाँ पर तो मल्टीप्लाई कर लेंगे पहले ऊपर हंड्रेड से और नीचे भी मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से। ओके, तो यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे जब तो आपका ऊपर जो है एक डेसिमल है तो यहाँ पर एक जीरो बढ़ जाएगा, मीन्स हो जाएगा ये two five into eight four zero whole upon यहाँ पे हो जाएगा क्या, दोनों डेसिमल कैंसिल आउट हो जाएंगे, मतलब सेवेंटी फाइव इंटू मिल जाएगा seventeen point sorry seventeen one seventy five. अब यहाँ पर कैंसिल आउट करते हैं तो ट्वेंटी फाइव वन या ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव थ्री जा सेवेंटी फाइव, थ्री वन जा थ्री एंड थ्री टू जा सिक्स एंड टू ट्वेंटी फोर एंड थ्री एट जा ट्वेंटी फोर मिल गया और ये जीरो हो गया। अब यहाँ पर कटेगा सेवन से कट जाएगा, तो सेवन टू जा फोर्टीन एंड थर्टी फाइव हो गया, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, फोर्टी हो गया। अब यहाँ से कटेगा फाइव, फाइव से कटेगा, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव एट जा फोर्टी, मीन्स मिल गया एट अपान फाइव मीटर। इसको हम डेसिमल कन्वर्ट कर लेंगे तो फाइव वन जा फाइव, वन पॉइंट कितना बचा, थ्री बचा, थर्टी हो गया, फाइव सिक्स जा थर्टी, तो मतलब कि वन पॉइंट सिक्स मीटर आ जाएगा। ठीक है, तो यही आपका क्या हो गया, एक्स आ गया। एक्स क्या है, हाइट है। तो लिख सकते हैं यहाँ पर कि hence, hence the height of the embankment is equal to 1.6 meter and this is your final answer. तो thank you so much for watching. यदि आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, दोस्तों शेयर करिए, और कोई भी डाउट होता है तो कमेंट में जरूर लिखेगा। और।